करोणों भक्तों को जिस तारीख का लंबे वक्त से इंतजार था वो तारीख अब सामने आ गई है शिराम जन्भूमि ट्रस्ट की बैठक में आज अयोध्या के सिला न्यास की दो तारीखे तै हुई तीन अगस्त या फिर पांच अगस्त अब प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी को मंदिर के भूमी पूचन के लिए निमंत्रन दिया गया है अब दो तारीखों में जिस दिन भी प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी समय देंगे उस दिन राम मंदिर के निर्मान का शिला न्यास होगा रिपोर्ट देखे राम मंदिर निर्माण की वो मंगल बेला आ गई है जिसका देश की जनता लंबे वक्त से इंतजार कर रही थी राम मंदिर निर्माण के लिए भूमी पूजन की तारीख तै हो गई है श्री राम जन्म भूमी तिर्थक शेतर की बैठक में भूमी पूजन के लिए दो तारीख हैं तै की गई है राम मंदिर निर्माण की मंगल बेला अगले महिने तीन अगस्त या फिर पांच अगस्त को राम मंदिर के लिए भूमी पूजन का शुब मोहरत निकला है यानि इन दो दिनों में से किसी भी दिन राम मंदिर निर्मान की आपचारिक शुरुआत हो सकती है राम मंदिर के संकल्प को साकार करने के लिए प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी के हाथों ही मंदिर का भूमी पूजन होगा राम मंदिर ट्रस्ट की ओर से प्रधान मंत्री को निमंत्रन भेज दिया गया है प्रधान मंत्री मोदी के हाथ हो भूमी पूजन तीन अगस्त या फिर पाँच अगस्त के शुब मोहर्थ की तारीख प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी को भेज दी गई है अब प्रधान मंत्री की ओर से जिस दिन की मंसूरी मिलेगे उसे दिन राम मंदिर के लिए भूवी पूजन होगा मॉडल में क्या कुछ परिवर्तन की बात की जा रहे थी? प्रधान मंत्री नरेंदर मोदी तीन अगस्त या पाच अगस्त को आयोध्या आ सकते हैं और यहाँ पर राम मंदिर का भूवी पूजन कारिकर में शिर्कत करेंगे सुत्रों से जो जानकारी मिली है आज शिराम जन भूवी तीर्थ शित्र ट्रस्ट की बैठक में यह फैसला लिया गया कि प्रधान मंत्री नरेंदर मोदी को अयोध्या बुलाया जाएगा उसके लिए आमंत्रण भी भेजा गया है ट्रस्ट ने 3 अगस्त और 5 अगस्त की दो तारिके पीएमो को भेजी है और अब प्रधानमंत्री कार्याले को इस बात पर अंतिम फैसला लेना है कि पीएम मोधी तीन अगस्त को अयोध्या आएंगे या पाच अगस्त को प्रधानमंत्री जी को श्री राम के भक्तों का कहना है कि आयोध्या आने बाले श्रद्धालो श्री राम की दिव्यता से अभी भूत हुए बिना रह नहीं पाएंगे